कार्तिक कुछ समय से पेट दर्द, भूख न लगना, पेट खराब होना, मतली, वजन कम होना, थकान और कमजोरी जैसे लक्षणों को महसूस कर रहा था। जब उसका परीक्षण किया गया तो पता चला कि उसकी छोटी आंत में टेपवर्म यानी फीताकृमि नामक ये सूक्ष्म जीव है। टेपवर्म प्लेटीहेल्मिन्थीस संघ से संबंधित प्राणी है। लेकिन इस संघ को प्लेटीहेल्मिन्थीस क्यों कहा जाता है? यहाँ प्लेटी का अर्थ है चपटा और हेलमिंथ का अर्थ है कृमि, यानी इस संघ के प्राणी चपटे होते हैं। इनका शरीर पृष्ठाधार रूप से चपटा होता है। इसका क्या मतलब है? पृष्ठीय का अर्थ है जीव का ऊपरी भाग और आधार का अर्थ है निचला भाग, यानी इनका शरीर ऊपर से नीचे तक चपटा होता है, इसलिए इन्हें पृष्ठाधार रूप से चपटा कहा जाता है। इस संघ के सभी जीव पृष्ठाधार रूप से चपटे होते हैं, इसलिए इन्हें प्लेटीहेल्मिन्थीस यानी चपटे कृमि कहा जाता है। इनमें से कई जीव अंतःपरजीवी होते हैं, जिसका मतलब है कि ये आमतौर पर अन्य जीवों के शरीर के अंदर रहते हैं, जैसे टेपवर्म मनुष्य के शरीर के अंदर एक परजीवी के रूप में रहता है। लेकिन कुछ चपटे कृमि ऐसे भी होते हैं जो बिल्कुल भी परजीवी नहीं होते, जैसे प्लेनेरिया, जो एक मुक्त जीवी प्राणी है और या तो ताजे पानी में या समुद्री पानी में रहता है। लेकिन चूंकि इनमें से अधिकांश परजीवी होते हैं, इसलिए इस वीडियो में हम परजीवी के रूप में इनके कुछ अनुकूलनों को देखेंगे। तो यह टेपवर्म यानी फीताकृमि है और यह इसका सिर है जिसे हमने आवर्धित करके दिखाया है। यदि हम इसके सिर को और अधिक आवर्धित करें तो सिर का शीर्ष भाग कुछ इस तरह दिखाई देता है। यहाँ आप इन संरचनाओं को देख सकते हैं। ये विशिष्ट संरचनाएं हैं जो परजीवी के रूप में इन्हें जीवित रहने में मदद करती हैं। चूंकि ये फीताकृमि हमारी छोटी आंत में पाए जाते हैं, इसलिए ये छोटी आंत की दीवारों से चिपक जाते हैं ताकि ये छोटी आंत से बाहर निकलने वाले पदार्थों के साथ बाहर ना चले जाएं। लेकिन ये छोटी आंत की दीवारों से कैसे चिपकते हैं? इस कार्य में ये घुमावदार संरचनाएं इनकी मदद करती हैं। इन्हें हुक या अंकुश कहा जाता है, यानी ये हुक इन्हें छोटी आंत की दीवारों से जुड़ने में मदद करते हैं। इसी तरह इन संरचनाओं को सकर या चूषक कहा जाता है। ये चूषक छोटी आंत की दीवारों से चिपक जाते हैं, जिससे कृमि और आंत की दीवार के बीच आंशिक वैक्यूम बन जाता है, जिससे कृमि छोटी आंत की दीवार से आसानी से चिपका रह पाता है। तो इस प्रकार हुक और शकर ये दोनों संरचनाएं कृमि को परजीवी जीवन जीने के लिए अनुकूल बनने में मदद करती हैं।
चपटे कृमियों के बारे में एक और विशिष्ट बात इनकी उत्सर्जन प्रणाली है। इनके उत्सर्जन तंत्र में ये विशेष प्रकार की कोशिकाएं होती हैं जिन्हें फ्लेम सेल या ज्वाला कोशिका कहा जाता है। यह पूरी संरचना एक ज्वाला कोशिका है। इसे ज्वाला कोशिका इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका यह भाग जो कि सीलिया यानी पक्षमाभ से बना है, इसका आकार एक लौ या ज्वाला की तरह है। जब ये पक्षमाभ गति करते हैं तब यह भाग एक जलती हुई ज्वाला या लौ की तरह दिखाई देता है, इसलिए इस कोशिका को ज्वाला कोशिका या फ्लेम सेल कहा जाता है। इन कोशिका में जब ये सीलिया गति करते हैं तब ये पानी और उसमें घुले हुए पदार्थों को कोशिका के अंदर खींच लेते हैं। यह पानी इसमें घुले हुए पदार्थों के साथ इस ट्यूब से होकर गुजरता है और अंत में बाहर निकल जाता है। इस दौरान यह बहुत सारे विलेय पदार्थ पुनः अवशोषित हो जाते हैं, ठीक वैसे ही जैसे मनुष्य की किडनियों में होता है। तो इस प्रकार ये ज्वाला कोशिकाएं ऑस्मोरेगुलेशन यानी परासरण नियमन के लिए जिम्मेदार होती हैं। ऑस्मोरेगुलेशन का अर्थ है परासरण दाब को विनियमित करना, जो कि पानी में विलेय की सांद्रता पर निर्भर करता है। मूल रूप से इसका मतलब लवण और पानी के संतुलन को बनाए रखना है। इनका दूसरा कार्य उत्सर्जन है, जिसमें सामान्यतः नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकाला जाता है। इस प्रकार इन ज्वाला कोशिकाओं द्वारा नाइट्रोजन युक्त अपशिष्ट उत्सर्जित हो जाते हैं। तो यह थी इनकी उत्सर्जन प्रणाली। अब आइए देखते हैं कि इन चपटे कृमियों में जनन कैसे होता है। हम इनके जनन को थोड़ा संक्षेप में समझेंगे। तो प्रत्येक चपटा कृमि हर्माफ्रोडाइट यानी उभयलिंगी होता है, जिसका मतलब है कि प्रत्येक जीव नर और मादा दोनों लिंग के साथ होता है। इसलिए निषेचन कृमि के शरीर के अंदर यानी आंतरिक रूप से होता है। जैसे मान लीजिए कि यह अंडाणु है जिसे शुक्राणु आंतरिक रूप से निषेचित कर देता है। एक बार जब निषेचन हो जाता है तब ये निषेचित अंडे शरीर से बाहर आ जाते हैं। मान लीजिए कि ये निषेचित अंडे हैं। अब निषेचन के बाद इनमें लार्वा चरण आता है। इन सभी जीवों में एक या एक से अधिक लार्वा चरण होते हैं। तो मान लीजिए कि यह लार्वा है। इनमें एक से अधिक लार्वा चरण होने का कारण यह है कि इनमें से कई जीवों के एक से अधिक मेजबान होते हैं। जैसे सामान्य टेपवर्म, जिसका वैज्ञानिक नाम टीनिया सोलियम है, इसका मध्यवर्ती मेजबान सुअर है। इस जीव का जीवन चक्र सुअर के शरीर और मानव शरीर दोनों से होकर गुजरता है, इसलिए इसे एक से अधिक लार्वा चरणों की आवश्यकता होती है। इन सभी अलग-अलग लार्वा चरणों और एक से अधिक मेजबानों से गुजरने के बाद अंततः लार्वा बड़ा होकर वयस्क चपटा कृमि बन जाता है।
कुछ चपटे कृमियों जैसे प्लेनेरिया में पुनर्जनन भी देखने को मिलता है। इसका मतलब है कि यदि इसका शरीर किसी कारणवश कई भागों में टूट जाता है तो इनमें से शरीर का प्रत्येक भाग एक पूर्ण नए जीव के रूप में विकसित हो सकता है। जैसे यहाँ इस प्लेनेरिया का शरीर तीन भागों में टूट गया है और फिर इन तीनों भागों से प्रत्येक भाग एक नए जीव के रूप में विकसित हो गया। इसे ही रीजनरेशन यानी पुनर्जनन कहा जाता है।